नमस्कार दोस्तों स्वागत करती हूं मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल गार्डन डाइरीस पर तो दोस्तों यह आप सामने जो पौदा देख रहे हैं यह नाकचमपा का प्लांट है और यह जो सफेद कलर के फूल है यह इसके फूल है तो इस प्लांट को जो है प्ल्यूमेर या पुटिका भी कहते हैं और यह एक पर्मानेंट प्लांट है इसको अगर हम एक बाल लगा लेते हैं तो यह सालों साल इसी तरीके से लगा रहता है और इस प्लांट पर जितनी भी ब्रांचिस होती हैं उन पर इसी तरीके से गुच्छों में फूल आते हैं और अभैस जित्वीत ब्रांचिस निकलेंगे फकर इस तरीके से से इसमें फूल आते हैं एक दूसरा वाला plumeria होता है उसमें गोल पत्तियां होती हैं और उसके फूलों में खुश्बू होती है लेकिन इसके जो फूल होते हैं उनमें खुश्बू नहीं होती और इसके जो फूल होते हैं बहुत दिनों तफ लगे रहती है और इसकी आप ये leaves देखिए ये बिलकुल नाक के फन की तरह इसकी लिव्स लगती हैं, इसलिए इस प्लांट को नाक चमपा भी बोलते हैं, तो यह बहुत ही खुबसूरत प्लांट है, और बहुत तेजी से यह बढ़ता है, इस प्लांट को हम कटिंग के द्वारा भी लगा सकते हैं, इसकी कहीं से आप छोटी से छोटी कटिंग लियाएं, और इसको साधरहन भी मिट्टी में हम लगा दें, तो उससे यह नया पौधा तैयार हो जाता है, इसकी स्टेम को अगर हम तोड़ कर लाते हैं, तो कुछ दिनों तब उसमें एक सैप टाइप निकलता है वाइट कलर का, तो हमें इसकी स्टेम को तोड़ कर अगर हम लाएं और इसमें अगर कुछ रज जैसा निकल रहा हो तो इसको दो-तीन दिन तक हम यूँ ही चाया में पड़ा रहने दें, इस तरह की हम स्टेम ली सकते हैं, जिस पर उपर इस तरीकी से फूल निकल रहे हूं और फिर जब वह थोड़ी सी नीची से सूख जाए उसको हम मिट्टी में लगा सकते हैं, इस तरह की स्टेम लगाने पर इस तरह की हम किसी प्रकार की स्टेम ली सकते हैं, तो यह बहुत अच्छी तरीकी से जो है मिट्टी मिट्टी में लग जाती है तो जहां से यह पत्तिया निकल रही है वहां से हम इसको कट करके और मिट्टी में लगा सकते हैं इसके प्लांट से जो होते हैं जब हम इसे तोड़ते हैं तो इसमें वाइट कलर का एक दूद्ध जैसा निकलता है वही इसका सैप होता है तो उसको सूखना बहुत अवश्यक होता है अब हम इस प्लांट की मिट्टी की बात करें तो इस प्लांट को जो है हमें वेल्डेन मिट्टी में ही लगाना चाहिए जिसमें की हमारी 50% गार्डन की स्वाइल और 50% कमपोस्ट होनी चाहिए कमपोस्ट हम कोई भी प्रकार की ले सकते हैं जिससे की यह इसकी जो मिट्टी हो विल्कुल वेल्डेन बने और इस तरीके से देखें आप यह मेरी मिट्टी देख रहे हैं इस तरीके से यह बुर्परी हो और इसकी हर 10-15 दिन में हम इसकी गुडाई करते रहें अब हम इस प् कि मिट्टी आपको यह सूखी सी लगे तभी हमेस प्लांट में बहुत अच्छे तरीके से पानी देना है पानी हमें अपनी इस प्लांट को इतना देना है कि इसकी जड़े होती है वह बहुत गहरी होती है तो वह पूरी जड़ों तक इसका में पानी पहुच जाए तो एक जब हम इसमें पानी दें तो बहुत अच्छे तरीके से इस प्लांट को जो है पानी दें और जब भी हम इस प्लांट को लगाएं तो एक बहुत ही बड़े से पॉट में लगाएं क्योंकि यह जो plant होते हैं इनकी जड़ें जो होती हैं बहुत ज्यादा गहरी होते हैं तो देखिए मैंने इस plant को इस बाल्टी में लगाया हुआ है और यह करीब 10 लीटर की बाल्टी है तो यह तोट गई थी इसमें मैंने इसको लगाया हुआ है अब हम इस प्लांट की फटिलाइजर की बात करें तो इस प्लांट को ज्यादा फटिलाइजर की जरुवत नहीं होती है बस हमें हर पंदा दिन में इसके उपर जैसे और प्लांट पर हम अपने फटिलाइजर में हम डालते हैं तो वही fertilizer हम इस plant को दे दें तो वैसी तो मैं इसमे liquid fertilizer देती हूं गोबर की खाद तो आप जो भी खाद देते हूं हर पंदा दिन में दे दें जिससे कि हमारी plants को जो है बहुत अच्छे तरहिके से food मिलता रहा है और उसकी growth जो है बहुत अच्छे से होती रहे है इस plant पर किसी प्रकार की कोई pest का attack नहीं होता है और अगर इस पर कोई pest लग भी जाता है तो आप नी मॉयल का spray आप इस plant पर कर सकते हैं या जो भी आप spray करते हूं तो वो आप इस पर कर सकते हैं तो यह छोटी सी बात है थी जो मैंने इस plant की बारे में बताई और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए का थैंक यू